यहो नर्वदा मैया कीजे यह मानर्वदा जी का तट है और मानर्वदा जी के तट पर जब भी हम आते हैं तो मैया से हमारी यही प्राथना रेती है कि हमें मैया के दर्शन के साथ साथ सिद्ध संतों त्यागी तपस्यों और महात्माओं के भी दर्शन हो जाए और एसे में मा मा नर्वदाजी ये आसन हमारी परिपून करती हैं और मैया के दर्सन के साथ सद हमें संतों त्यागी तपस्यों के भी दर्सन हो जाते हैं और हम वीडियो के माध्यम से मा नर्वदाजी के जो भक्तगान हैं जो हमारे दर्सकगान हैं उनको भी हम मा नर्वदाजी के दर्सन कर जाते हैं यह गोगरा गार्ट मद्द प्रदेश के जिला नर्वदा पुरम तेसील सिवनी मालवा में आता है और यह मा नर्वदा जी के दक्ष्ण तट परिस्ते थे बहुत ही सुंदर गार्ट है मैय के तट पर जम आते हैं तो हमें मैय के जल की सीतलता के साथ साथ हमारे हिर्दे में और हमारे मन में भी सीतलता आती है मन को बड़ी सांथी प्राप्त होती है मैय के तट पर आने से यहाँ पर एक संतीजी बिराजमान है उनी के आज हम दर्शन करने जा रहे हैं बहुत ही सुन्दर इस्थान है पीपल के पिड़े के नीचे बाबाजी बिराजमान है जिनके आज हम दर्शन करेंगे और उनके बिचारों से अबगत होंगे जेहो नर्वदा मिया गीजे आज हम फिर मा नर्वदा जी के कित्ट पर घोगरा कुटी पर हैं ये घोगरा घांट है बाबा जी है तो बाबा जी यहां पर प्रकमा वासम की सेवा करते हैं यहां पर ये माता जी बिराजमान है बाबा जी के पास चलते हैं बाबा जी नर्मदे हर बाबा जी बहुजन परसादी बन रही है बाबा जी बन रही है पाके जाना आप भी नर्मदे हर अब यहीं रहते हैं कहां रहते हैं अच्छ नाट पी रहते हैं जी जी गुरूजी हम तो भोजन परसादी करने को दिस से सब्सक्राइब करते हैं बाबाजी आप मा नर्वदा जी के तटपर कपसे विराजमाने बाबाजी सब्सक्राइब कर लिए वारा साली की उमर से अपन सादू है वारा साली की उमर से सादू बन गए थे वाबाजी सादू बनने का ख्याल केंसे आया आपके मन में इस बड़ की किर्पा है मातारानी की कि किर्पा हो गहीं हमने अंने सन्यास दारन कर लिए कि सेभा करते हैं मैया की परकंवासी आते हैं कि यह अधर देते हैं यहां पर यह परकंवासी की बेवस्ता हैं जो भी मा नर्वदा जी बाबाजी की परगम्मावासी आते हैं उनको यहां पर ठेहराय जाता है बाबाजी की छोटी जी कुटी एक कि बहुत बड़ी विवस्ता नहीं है दले बड़ेव से बाबा जी यहां पर ठेहराते हैं यह भेहरब बाबा वेटे हैं और थे गजी यह बहुरा कुटी है इसाना पुरेट हैं करें जाए हुआ है ज़ी है ज़ी होगा भाजी क्या बना रहा है रोटी में टिक्कड बना रहा है हाथ का टिक्कड बने गया है अच्छा हाथ का टिककड भी बाबा जी आज बोल रहे हैं कि भाईया जाहत का टिक्कल बन रहा है अजय कुआ कि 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 कुआ है कि अजया है जया है जो परकम्म वासी आते हैं जो बड़े महत्मा सिद्ध महत्मा जो होते हैं वह इंका आना कप सुरू होता है जो परकम्म वासी बंद होते ना बंद हो जाते हैं इसके बाद में चलते हैं बड़े महत्मा साधुसंद भीड़बार में नहीं चलते हैं उनको अच्छा भजन नहीं होता उनका इसलिए को बताते हैं कि हिमाले की कंद्राओं में जो तपस्य कर रहे हैं वह भी मान अर्वदा चलते हैं वह से चलते हैं हुआने इक हैं सीता तो बागा जी आप कुछ्हाड़े चंब परकारते बुदन आंद हम चलते आप बागा सब कह उसेचे तो कितने साल की उमर से शन्य ची बैस बारा साल की अब चाना आप महनरवदा जी के तरफ पर कहीं से आना हुआ अपका आपका मातारानी किरपा हुगी परकम बभधाई कितने ऐजाते हैं । पचास और सब्सक्राइब को चाहिस नहीं देखें जो है कि अ अच्छ गाइब माही नहीं कम जाते शव्यार क्षा जिए डिककड की डिए डिक अरwegen यह में चल्न लोगते हैं इसमें अच्छा सिद्ध होता है अच्छ अच्छा कि बाबाजी यहाथ के टिकड़ बना रहा है कि बाबाजी टिकड़ों क्या बोलते हैं कि टिकड़ से दो गया रोटी नहीं पूरे वह गिन्यारी टिकड़ कौन से कहलाते हैं इतना मोटा बनता है कि यह गंटे सिकता है एक गंटे सिकता है कि अब अब जैसे मान अर्वदा जी के तर्ट पर विराजमान हैं बरसों से मान अर्वदा जी की परिक्रमा कर रहे हैं आप और विराजमाने तो आपको मान अर्वदा जी के तर्ट पर केसा लग रहा है बाबा जी अच्छा लगता है अच्छा बजन करते हैं पूदन करते हैं अच्छा मैया की किर्पा है सांती मिलते हैं बाबा जी मान अर्वदा जी के परति आप में इतनी भक्ती और भाव केसे जागरत हुआ दो ऊबभा उन्हें से लगाव लग गिया हमको माया से और हम पहले जानते भी नहीं थे मैया का टुट कहा है मैया की लाठी लगे उसकी किर्पा हो गए हम नर्वदा टत्त यहीं सेवा कर रहे हैं मा की चर्णों में पड़े हैं मैया के तट पे ही आपको सांती मिली है कहीं नहीं मिली है कहीं सांती मिली मैया की गोध में हमको नहीं सांती नहीं बाबाजी के टिकड़ बंगा हैं संतों के हाथ के टिकड़ खाना तो एक सोभागी की बात होती है सभी मनुस्तों को ये सोभाग प्राप्त नहीं होता है हम बहुती सोभाग गिसाली मनुस्तों के जहां में संतों के हाथ के टिकड़ मिल जाते है संतों यहां जब भी आते हैं बड़े प्रेम भाव से बोचन परसादी कराते हैं कि आज के समय में हम आज की युग में देख रहा है इस भोतिक वादी संसार में मनुष्य दुखी है सब कुछ होने के बाद भी मनुष्य बड़ा दुखी नजर आता है हमें क्या कारण है इसका कारण यह है कि सांती नहीं है कि सांती नहीं है सांती भगवान के पास है सांती इंसान के पास नहीं है I am Thai इंसान के पास नहीं है और मनित्रस के बेचमें नहीं है संथी वो बिश्णोब भग्वान के पास सांती है कि बाबा जी पढ़ीं सांथि के से प्राप्त करें स्था भजन करिए अपना मन सेम रहीयों जब सांती मिले दि सám कि भाव बना चाहिए सब के दिल में आज़ों कि अच्छा सोचो अच्छा करो जब सांती में अच्छा बाबाजी जैसे कि हम उराप सादू है तो भाग्मान की भक्ती और भजन जो है सादू में ग्रेस्थ नखे भी जो कर सकते हैं कि अच्छा आप लोग भी कर सकते हैं कि मामा वाली हमारे मांबाप नहीं होते तो हम साधु कई से सादु बनता है सादु विर खुद्र है मुनता है 보ंभ भवन बनता है कि बोगना सकता है इसलिए हम वावा छी के टिकड़ बनाते बनाते बावा जी की कुछ विचार है उननसे हम अफगत हो जाए घृप जी अफंह ऻोग मभशा जांग हें का है अजल बाबाबार्जी यह भोजन वगेरा की भोजन प्रसादी की बेवस्ता सब केसे हो जाती है आपको को दिक्कत नहीं आती है मैं दिख्कत नहीं आती है सब उसी के नाम चे अभुद ने करेगी जो सक शुम करते हैं। जो भी भक्तकण आते हैं जो भी सरद्धालू यहां आते हैं तो सादू संतों के पास बड़ा प्रेम मिलता है और इस स्रद्धा के साथ भोजन प्रसादी भी कराते हैं और जाने नहीं देते हैं जब भी हम किसी वह आसरम में या कुटी में जाते हैं परसादी बनने के बाद सबसे फेले मानरवदा जी को भोग लगता है भगवान को भोग लगता है इसके बाद ही भोजन परसादी गिरहन की जाती है फिर वो भोजन परसाद बन जाता है पावा जी मैया के लिए भोग के झाल, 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 झाल जान है, आपको चाए новых जानाँ, और बाबा जी चाना रहे हैं, आपको चाह पी के ही जाना पड़ेगा, आशरम में चाय की तो एक विसेस परसाद माना जाता है चाह चाह जाए Ahmad बबावा जी को यह वोगराश घाट पर इशनान करते समय मिले थे मैखा चमतकार है रहे मावा जी कहते हैं कि मैखे दर्संदी यह मैख की चरन बावा जी ने बड़े रखा है इनको डेली बावा की पूजन करते हैं मैया की चरण की जे हो नर्वदा मैया की जे नर्वदा मैया की जे बाबा जी की चाय तैयार हो गई है और बाबा जी अब यह चाय च्छना रहे हैं कि अब अब यहां कि चोटी कुटियों में आसरों में जो भी चीज बनती है चाय हो चाय फुल फ्रूट हो चाय भोजन हो प्ले मैया को भोग लगता है अब बाबाजी आप मान अर्वदा जी की एकदम किनारे हैं तो मान अर्वदा जी में तो नेली श्नान करते होंगे हम तो रहे थो कि दो बीड़े लेग्टे नहीं हो शी में इस्नान करना हो अ उसी की घोल में ŉले को माइए викिके अधि यह ने शरीर हमारा में मैया का है उसी को दे दिए अब जह से वो चला रही हुँ से चले इस नरब्दा मैया में इसनान करने से नहीं उसके दर्सन मातर से इंसान का मोग्ष हो जाता है पाप कड़े जाते हैं इसनान मैमें इसनान करने से और उसके दर्सन मातर से ऑनोगष हो जाता है पहले गूश कैने सिस्ती में कुस्द नहीं था है तक कॉंप मै्या की प्रकम्म करने कुरहीं करने श्री मुनी सादूसंत भगवान पूरा तो यहीं गयता है तो मैच कि कहा भी जाता है कि देवी देपता भी माया की त्रट पर तपश्य करने आते हैं यहां बजन करने आते हैं ब्रह्मा बिष्नु महेश सब्वने यहां तपश्य किई भजन कराएं सब्वनिक्वान मिल जाते हैं तुम्री ओना है कहां से मिलेगा आत्मा तुमारी pourquoi पता है इंसान के अंदर दोर में हट जाएगा लूट तो सीधा परमात्मा को प्राप्त हो जाएगा तूर में कर लो तो परमातमा मिल जाएगा तू उगर में हटा दो परमातमा को प्राप्त हो जाओगे नहीं तू में नहीं हटेगा तो परमातमा कहां से मिलेगा बताईए आप जैसे संसार की रीति है आना जाना लगा रेता है मैं भी आया हूँ मेरे को भी जाना है आप आयों आपको भी जाना है सबको एक दिन एक ही जगह जाना है ऐसा नहीं कि मेरे को भी यहीं रहना है नहीं मेरे को भी जाना है अगर में भक्ति कर लोगा तो थोड़ा जल्दी परमात्मा से मिलन हो जाएगा मेरा आप भी भक्ति कर लोगे तो आपको भी परमात्मा पराप्त हो जाएगा ऐसा नहीं है कि गृस्ते सादूय करें ग्रस्ती भी कर सकता है और सांती तो भगवान के पास है अपन लोगों के पास कहा है लक्षमी जी धनते रश के रोज जा रही थी सब को एक बराबर बनाने जिसनों भगवान से बोलें कि हम सोमी जा रहे हैं सब को एक बराबर बना देंगे तो भगवान ने सोची कि सब बराबर बना देंगे तो काम कोन करेगा मेरा भजन कोन करेगा तो बोले हमको भी कुछ दे दो अरे बोले सोमी आपी का तो सब है हमारा क्या है नहीं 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 आप दोगी जब हमारा है तो लच्छिमी जी ने पूरी सक्तिय उनके पीता मार में रच दी तो उनने क्या किये सब ले लूगा तो कुछ नही सांती भगवान ने रख लिए जब भगवान का भजन करोगे जब तुमको सांती मिलेगी किसी भी भग्मान का भजन कर लो सांती भग्मान के पास है हमारे तुम्हारे पास सांती नहीं है पुरे दुनिया सांती के लिए भटक रहेगी क्योंकि वह तो भग्मान के पास है ना सांती भग्मान का भजन करो सांती मिलेगी जह सांती नहीं हमारे अंदर भी आपके अंदर किसी के अंदर सांती नहीं सांती जब आती है कि जब परमात्मा से आदमी लीन हो जाता है जब सांती उसके अंदर परमात्मा से जब मिलान होता है हम लोग बजन किसलिए करते हैं इसलिए सांती के लिए आप लोग ठी बाड़ी घर मकान गाली गोड़ा इसमें लगे रहे से स्वाट है। प्रें गोड़ा acceso भागवान के पास। यंशय। seis defic्ण प्रप्त कर सकता है जितना हो सके सेवा को भाव प्रप्त करो पांच मिनिट करो भगवान का स्मरन करो आपको मिलें भेस आप इतनी थंड पड़ रही है अभी थंडों के भपड़े नहीं पेने हुए हैं तो कहा हमेंज आपने पड़े मिलते हैं और मान अर्रवदा जी अधर हमें ऐसे ही संथ मिलते हैं प्रशादी गिरन कराई हम धन्य हुए और हमारे धर्शक गाण और हमारे मा नर्वधा जी के भक्त गाण जो वीडियो के माद्यम से बाबा जी के धर्शन करें वो भी धन्य हुए हम सोबाग के साली हैं कि हमें संतों के दर्सन हो रहे हैं और आगे भी हमारी यही कोशिस रहेगी कि हम संतों के दर्सन हमारे चेनल के दर्सक गणों को और भक्त गणों को मनर्वदा जी की जो भक्त गणे उनको हम कराते रहें नर्मदे इहार बाबाजी आपको दंडवत प्रणाम नर्मदे इहार बाबाजी नर्मदे इहार